हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो एलेस अगेडम फॉर टेकनिकल एजुकेशन टोडेवर डेस्कस अबाउट दर डेकर्स अल्गॉर्थिम विची यूजट एज सॉल्यूशन ऑफ क्रिटिकल सेक्षिन प्रॉलम वेन वी अब थे नम्मर आप प्रॉसेस इक्वल टू यानि अगर आ और बाउंडेड वेटिंग उन तीनों को कौन साटिस्फाई करेगा तो वन अब दा बेस्ट सॉल्यूशन इस दर डेकर्स अल्गॉर्थिम जो की यूज़ किया आता है नौर्मली आपको बुक्स में एक ही प्रॉसेस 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 की अल्गॉर्थिम दे रखी होत हुआ है वही कोड हमने पीजे के लिए लिखा हुआ है सिरस डिफ्रेंस कहा है कि जहां पर हर आई एलिकर्अ हमने जय है जब इधर लिखेंगे लिखेंगे कोट तो फ्लेहिंग फ्लेच OH J हो जLEYए करूंस पर दिया है तो दोनों की द्वाइब करना चाहते हैं तो किस तरीके से हम यह decide करेंगे कि एक बार में एक प्रोसेस हलाव हो और दूसरे प्रोसेस उसके बाद ही entry करें critical section में initially क्या होगा कि दौनों के दौना flag अपनी value को false कर लेंगे यानि कि कोई भी process initially अपने critical section में नहीं जाना चाहते हैं तो जब यह जाना चाहेगा यह अपना flag true कर लेगा जब यह जाना चाहेगा यह अपना flag true कर लेगा ठीक है दौनों जब दौनों को critical section में एंट्री करना होगा एक साथ तो दौनों ने क्या कर लिए flag true कर लिए उसके बाद process pi चेक कर रहा है कि जब तक while flag j यानि कि जब तक flag j की value true है जब तक flag j की value true है तब तक क्या करेगा यह चेक करेगा क्या क्या टर्न भी चेका है तो साथ में और process pi चेक कर रहा है यानि हर process क्या कर रहा है दूसरे का true कर रखा है तब तक यह क्या करेगा पहले चेक करेगा क्या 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 टर्न भी जेका है ऐसा तो नहीं कि फ्लैग उसका true है लेकर time किसका हो आएगा हो अगर टर्न भी जेका है उसने देगा flag अगर दूसरे का टर्न चेक करता है अगर दूसरे का flag और दूसरे का टर्न दौनों क्या है ट्रू है तो वह क्या कर लेगा अपने flag को false कर लेगा ठीक है अपने flag को false करने के बाद जब तक while turn equal to j जब तक दूसरे का flag j रहेगा यानि ये condition true रहेगी तब तक semicolon ये process आगे बढ़ेगा ही नहीं पिए process pi अगर दूसरे का flag भी true है दूसरे का turn भी है तो अपना flag false कर लेगा और जब तक दूसरे का turn j रहेगा तब तक ये आगे बढ़ेगा ही नहीं ठीक है कुन एजिक्ड़ होगा उसýynn में process pjsama का करेगा काम करने के बाद time किसका set कर देगा जे का set कर दEगा यानि process pi क्या कर रहा है पहरे दूसरी condition चेक कर रहा है अगर मान लिजिए P.J. अपने काम में लगा हुआ है सारी चीजिए P.J. के लिए true है तो यह क्या करेगा तब तक वेट करेगा जब तक इसका खुद का नमबर नहीं लगता जैसे इसका नमबर लएगा यह अपना काम करेगा काम करने का बाद फिर से किसका सेट कर देगा यह तरन दूसरे का ही सेट कर देगा टन इक्वल टू जे ठीक है और साथ में जब इसका काम कातम हो गया इसने फ्लैग यह ट्रू कर रहा था उसको भी कर देगा फिर से इसने ना थे ट्लानरी नहीं करना था मुझे भी लेकिन रोट टीकल सेक्शन में लेकिन का चर्क रा यह और क्या करेगा यह चेक करेगा क्या उसका टन भी तो नहीं है अगर टन भी उसका ही है और फ्लैग भी उसी का है दौने चीज किसकी है पी आई की है तो यह क्या करेगा पीजे वाला अपना फ्लैग फॉल्स कर लेगा और जब तक दूसरे का आई वाले का टन रहेगा तब तक यह क्या करेगा semi-colon आगे बढ़े गए ने क्योंकि semi-colon का मतलब क्या है यह loop आगे बढ़े गई ने ठीक है जैसे कंडिशन false होगी तरुन क्या करेगा अपने फ्लैट करेगा जो इसने false कर रखा था अपना करना अपने जाएगा अपने मोचा चäll चन अपना काम कर दिया और दूसरी अपना फलाल फ्लैग false कर दिया कि हम मुझे transfer नहीं करना है तो इसमें क्या हो रहा है जो डेकर सा algorithm क्या कर रही है इसमें हर process दूसरे process का flag और turn दोनों true कर देता है ठीक है और जब तक wait करता है जब तक दूसरा process अपना काम complete नहीं कर लेता जैसी दूसरा process अपना काम complete कर लेगा उसके बाद यह वाला process अपना start करेगा अब मालो initially इसने फ्लैग true किया इसने भी फ्लैग true किया लेकिन इसने फ्लैग true करने के बाद यह line execute कर दिया अपनी क्या कि क्या flag j true है और उस से पहले यह line execute हो जाए फ्लैग j equal to true होने से पहले तो क्या line work करेगी उस case में work नहीं करेगी जब work नहीं करेगी तो सीधा system किसमें इंटर कर जाएगा अपने critical section में उस case में जाएगा इनिक इस case में अगर flag j अपना true नहीं है तो सीधा किसमें चला जाएगा critical section में चला जाएगा ठीक है critical section में जाने के बाद काम खतम करेगा और turn किसका set कर देगा दूसरे का set कर देगा और अपना flag क्या कर देगा false कर देगा जो इसने true कर रखा था ठीक है तो यह भी depend करता है कि जब तक इसने true कर रखा है उस समय तक क्या true हुआ है नहीं हुआ है अगर जब तक true नहीं हुआ है तो सीधे बिना इस पूरे procedure को follow कियो सीधे क्या कर जाएगा अपने critical section में एंटर कर जाएगा क्यों उस समय तक यही विश कर रहा है कि मुझे जाना ही नहीं कि मुझे critical section में जाना है ठीक है तो यह लाइन कब होगी जब आप विश्भी दोनों एक साथ विश्च करना चाहते अगर एक ने विश्च किया है critical section में आने कि दूसरे जब दा किया ही नहीं है तो क्या होगा हर प्रोसेस सीधा अपने critical section में entry कर जाएगा तो इस तरीके से कि देकर्स आपकी algorithm वर्क करती है लेकिन यह वर्क अप करती है सिर्फ जब दो प्रोसेस होते हैं अगर दो से यादव प्रोसेस हैं उनकी केस में डेकर्स algorithm आपकी वर्क नहीं करती है in the next video we'll discuss about the algorithm which works for the n number of processes and that is called the bakery algorithm i hope now you understand the concept of decker's algorithm in case if you have any doubt you can ask in the comment section and if you like this video kindly share and subscribe thank you so much